ऑल मैं अशोक इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ। जैसे कि हमने ग्रुप में काफ़ी सारा कॉल पोस्ट करते हैं, उसके बाद में कुछ कॉल पे हम बोलते हैं कि आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करना है। तो उसी के बाद कुछ क्लाइंट्स का मुझे रिप्लाई आ रहा था कि ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या होता है, स्टॉप लॉस को ट्रेल करना मतलब क्या करना है। स्टॉप लॉस लगाना ये तो हमें पता है, लेकिन स्टॉप लॉस को ट्रेल करना ये क्या है, तो इस वीडियो में हम वही डिटेल्स में देखेंगे। और सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा ये Profitmart का एप्लीकेशन है। तो बेसिक तो आप सब लोग को पता है, अगर किसी को बेसिक पता नहीं होगा कि लॉगिन कैसे करना है, स्क्रिप्ट कैसे ऐड करना है, तो आप इससे पहले का वीडियो चेक कर सकते हो। तो देखिए, हम सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक मैं आपको बता देता हूँ। Profitmart का एप्लीकेशन है, जैसे आप वॉच लिस्ट पे क्लिक करोगे तो सबसे ऊपर जहाँ पे माउस का कर्सर है वहाँ पे आप देखिए एक सर्च का ऑप्शन है। आप सर्च पे क्लिक कीजिए। सर्च पे क्लिक करने के बाद जो भी स्क्रिप्ट आपको ऐड करनी है या जिस स्क्रिप्ट के आपको ट्रेड करना है, जस्ट वो टाइप कीजिए। अभी मानो मुझे एस बी आई पे काम करना है, एस बी आई बैंक पे, तो मैं सिर्फ टाइप करूँगा। जैसे आप थोड़ा सा हिंट भी दोगे तो काफ़ी एडवांस है, बहुत ही फास्ट एप्लीकेशन है, तुरंत यहाँ पे एस बी आई आ, आ जाएगा। अभी देखो मैंने एस बी आई का तो ऑलरेडी ऐड किया है, तो यहाँ पे आपको शो हो रहा है ऐड रिमूव, आप यहीं से कर सकते हो, add remove, simple one click. Same अगर मानो मुझे कोई विप्रो, मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ स्क्रिप्ट, जस्ट आप टाइप करोगे तो देखो तुरंत आ गया। अगर उसको इस स्क्रिप्ट को ऐड करना है तो सिर्फ सिंपल आप ऐड करो और स्क्रिप्ट पे क्लिक करोगे तो डायरेक्टली वो स्क्रिप्ट यहाँ से ओपन होगा और यहीं से आप उसमें ट्रेड कर सकते हो। तो अभी यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि स्टॉप लॉस जो हम लगाते हैं उसको ट्रेल कैसे करना है। तो सिंपल देखिए, यहाँ पे ये स्क्रिप्ट आपके सामने है विप्रो लिमिटेड का। ओवरव्यू में जब से आप आते हो तो वहाँ पे आपको दिखाई देगा कि ओपनिंग ओपन, ये जो स्टॉक था आज मॉर्निंग में ओपन कितने को हुआ था, प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस क्या थी, हाई लो, फिफ्टी वीक, ये सब यहाँ पे आप देख सकते हो। जैसे आप डेप्थ पे क्लिक करोगे तो डेप्थ पे आपको दिखेगा कि टॉप फाइव बाय सेलर कौन है, सेकंड नीचे टोटल बायर कितना है, टोटल सेलर कितना है, ये भी आप देख पाओगे। सेम फ्यूचर में अगर किसी को फ्यूचर में काम करना है तो आपको बार-बार स्क्रिप्ट अलग-अलग ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ फ्यूचर पे क्लिक करो, यहीं से आप फ्यूचर बाय सेल कर सकते हो। ऑप्शंस में आपको काम करना है तो सिंपल ऑप्शंस पे आप क्लिक कीजिए, डायरेक्टली उसका ऑप्शन चेन ओपन होगा। तो in the money, out of the money, जो भी कॉल पे आपको काम करना है आप कर सकते हो। टेक्निकल में आओगे तो क-, पूरा स्टॉक का टेक्निकल आपको यहाँ पे दिखाई देगा। फाइनेंशियल डिटेल्स मतलब कंपनी का पूरा डिटेल्स अब यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, फंडामेंटल आप चेक कर सकते हो, पुट कॉल रेशियो अगर आपको देखना है तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे देखिए कॉल में 74% है, पुट में 26% है, मतलब पूरा डिटेल्स यहाँ पे आपको मिलेगा। काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है। डिलीवरी में आपको परसेंटेज क्या है, फाइव डेज़ में कितना हुआ था, थर्टी डेज़ में कितना हुआ था, मतलब पूरा डिटेल्स इस ऐप में आपको अवेलेबल है। काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है, एडवांस एप्लीकेशन है। अगर कुछ लेटेस्ट न्यूज़ है तो वो भी आप चेक कर सकते हो, कंपनी इन्फॉर्मेशन भी आपको आती है।
तो ये पूरा इंफॉर्मेशन आपको एक ही ऐप में मिलेगा। तो मुझे तो नहीं लग रहा कि इससे बेटर कोई ऐप होगा। और काफ़ी बढ़िया कंपनी है। डेली कॉल्स, अगर आप अकाउंट ओपन करते हो तो आपको डेली कॉल्स भी मिलेंगे, टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं डेली। मैं खुद ब्रोकर हूँ तो हम अपने क्लाइंट्स को एक व्हाट्सअप ब्रॉडकास्टिंग ग्रुप है हमारा, उस ग्रुप में हम डेली कॉल देते हैं। तो अगर आपको देखना है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी देखिए सिंपल हाँ, कुछ क्लाइंट्स का स्नैप है यहाँ पे। देखिए ये हमारा ये होता है प्रीमियम ग्रुप, तो इसी के थ्रू ये पूरा क्लाइंट इसमें ऐड है। सिर्फ एक, एक ही ग्रुप नहीं है, ऐसे बहुत सारे ग्रुप है जिसके थ्रू हम कॉल पोस्ट करते हैं। अभी देखिए मॉर्निंग में लगभग जितने भी हमने कॉल्स दिए हैं आज के डेट में, ऑलमोस्ट सभी कॉल में हमने प्रॉफिट बुक किया है। तो फिर से हम आते हैं अपने मेन टॉपिक पे कि ट्रेलिंग stop loss कैसे लगाना है। तो ये एक डेमो अकाउंट है, मैं आपको इसमें बता रहा हूँ कि ट्रेलिंग stop loss कैसे लगाना है। तो देखिए एक सिंपल छोटा सा स्टॉक हम लेंगे, जैसे कि अभी मानो एस बी आई बैंक, अभी मुझे इसको बाय करना है। तो सिंपल आप बाय पे क्लिक करो। बाय पे क्लिक करने के बाद क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी आपको बाय करनी है, एक से लेके जितना आप बाय करना चाहोगे, जितना आपके पास लिमिट है उतना आप बाय कर सकते हो। तो एक क्वांटिटी मुझे बाय करनी है, नीचे यहाँ पे प्राइस आएगा उसका एक एवरेज प्राइस कि कितना आपको लगने वाला है बाय करने के लिए। अगर आप एम आई एस में सेलेक्ट करते हो तो आपको लिमिट मिलता है फाइव टाइम्स का, मतलब अगर इसकी प्राइस मानो पाँच सौ रुपये है तो हंड्रेड रुपीज़ में आप इसको बाय कर सकते हो। अभी सिंपल फ़िलहाल हम एम आई एस में इसको बाय करेंगे तो एम आई एस भी ले सकते हो। अगर आपको कैरी करना है सी एन सी, मतलब आज बाय करना है और उसको होल्ड करना है, तो आप क्या करो कि सी एन सी सिलेक्ट कीजिए। सी एन सी का मतलब होता है कैश एंड कैरी, तो फुल पैसा आपको पे करके उसको कैरी करना है, होल्डिंग करना है, इसका मतलब ये होता है। और सिर्फ इंट्राडे के लिए अगर बाय करना है एक दिन के लिए तो आप सिलेक्ट करो एम आई एस. तो अभी फ़िलहाल हम इसको होल्डिंग के लिए बाय करेंगे तो हम सिलेक्ट करेंगे सी एन सी। क्वान्टिटी एक डेमो में मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक ही हम बाय करेंगे। उसके नीचे आता है ऑर्डर टाइप। अब देखिए ऑर्डर टाइप में क्या है कि मार्केट है, एस एल है, एस एल एम है और लिमिट है। तो हम उसको लिमिट से बाय करेंगे, मतलब जो रेट मुझे चाहिए उस रेट से मैं सिलेक्ट करके बाय करूँगा। अभी हम उसको बाय करेंगे, करंट मार्केट रेट जो भी चल रहा है उससे हम बाय करेंगे इसको। तो रेट मैंने यहाँ पे अपडेट किया है, तो रिव्यू पे क्लिक करो और सबमिट। जैसे हम सबमिट करेंगे, देखिए ये मेरा बाय हो गया। अभी स्टॉक मेरा बाय हो गया है। पोजीशन पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें दिखाई देगा कि ये अपना लाइव पोजीशन है, हमने ये बाय किया था। अभी जैसे जैसे ऊपर आएगा मुझे प्रॉफिट होगा, नीचे आएगा लॉस होगा। तो अभी मैंने बाय किया है 467 में, देखो मार्केट है, ऐसा नहीं कि आपने बाय किया मतलब उसको ऊपर ही जाना है। तो ज़्यादा लॉस ना हो, उस लॉस से बचने के लिए हमें लगाना होता है stop loss. तो अभी stop loss हम कैसे लगाएंगे, तो सिंपल आपको उस पर क्लिक करना है और स्क्वायर अप पे क्लिक करना है। जैसे आप स्क्वायर अप पे क्लिक करोगे तो ऑर्डर टाइप में आपको ऑप्शन आएगा एस एल। एस एल हमने सिलेक्ट किया। अभी मैंने 67 पे बाई किया, मैं ज़्यादा रिस्क इस पर नहीं लेना चाहता हूँ, मैक्सिमम एक 7 पॉइंट का रिस्क मैं लूँगा, 7 रुपये का। तो 460 का मैं एस एल लगा रहा हूँ, 460। ट्रिगर प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा रखना है, जो आप प्राइस ले रहे हो उससे थोड़ा सा ज़्यादा आपका ट्रिगर प्राइस आना चाहिए। और रिव्यू पे मैंने क्लिक किया और सबमिट मैं कर रहा हूँ। जैसे मैं सबमिट करूँगा तो यहाँ पे देखिए पेंडिंग ऑर्डर्स में ट्रिगर पेंडिंग, तो ये ट्रिगर पेंडिंग यहाँ पे आ गया। ट्रिगर पेंडिंग का मतलब क्या है कि हमने जो बाई किया है वो 67 पे किया है और अभी 460 का हमने stop loss लगाया है। अभी जैसे मेरा टॉपिक था कि stop loss को ट्रेल करना, कि stop loss हम ट्रेल कैसे करेंगे, तो सिंपल आपको क्या करना है कि मानो मैंने अभी 460 का stop loss लगा दिया है और स्टॉक अभी जो ट्रेड कर रहा है 467 बढ़ गया, 480 आ गया। तो हम क्या करेंगे, stop loss को ट्रेल करेंगे या मॉडिफाई करेंगे। जो stop loss मैंने लगा दिया है, सिंपल आप क्या करो कि ऑर्डर बुक में आओ और जहाँ पे आपने stop loss लगा दिया है उसको मॉडिफाई करने का, ट्रेलिंग करना मतलब मॉडिफाई, मॉडिफाई करना। अभी यहाँ पे मानो 460 चल रहा है, मेरा स्टॉक जैसे ही ऊपर जाएगा तो मैं क्या करूँगा, उसको मॉडिफाई करके 65 लेके आऊँगा। जैसे ही और बढ़ता बढ़ता जाएगा ऊपर, उसी तरह हम क्या करेंगे, stop loss को मॉडिफाई करेंगे, ट्रेल करेंगे और ऊपर ऊपर लेते जाएंगे। तो क्या होगा कि जो प्रॉफिट हमें मिल रहा है एटलीस्ट वो अपना सेव रहे। इस तरह ट्रेलिंग stop loss लगा जाता है। अ, हम इसमें एक फीचर ऐड करने वाले हैं कि ऑटो ट्रेलिंग, जो कि, अ, जितना भी आप डिफरेंस दोगे उसके थ्रू वो ऑटो ट्रेल हो जाएगा ऑटोमेटिकली। मतलब क्या है कि मानिए आपका अभी यहाँ पे मैंने बाय किया है 467 पे और 2 पॉइंट का डिफरेंस के थ्रू मैंने ट्रेल लगा दिया। मानो, अ, अपना स्टॉक चला गया है 470 पे, तो जो stop loss हमने लगाया है उसमें ऑटोमेटिकली 2 पॉइंट का मूवमेंट हो जाएगा। मतलब अभी जो मैंने stop loss लगा दिया है यहाँ पे 465 पे और अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है 467 पे, जैसे ही स्टॉक प्राइस 470 हो जाएगा, आपका जो stop loss है जो 465 आपने लगाया था उसमें 2 पॉइंट ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा, वो हो जाएगा 467। तो इससे क्या होगा कि आपका जो लॉस परसेंटेज है वो रिकवर हो जाएगा। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। देखिए, कोई भी स्टॉक आपने बाय किया है उसको stop loss लगाने के लिए अभी देखो ये ऑर्डर मैं पहले कैंसिल कर देता हूँ, एक साथ दो ऑर्डर नहीं लगेगा। सबसे पहले हम इस ऑर्डर को कैंसिल करेंगे। ऑर्डर मैंने कैंसिल किया।
पोजीशन में मैं आ गया हूँ। अभी देखिए मैंने यहाँ पे एक एस बी आई का एक स्टॉक बाय किया है, इसको मुझे stop loss लगाना है और वो भी ट्रेलिंग stop loss होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद स्क्वायर अप पे आपको क्लिक करना है, ऑर्डर टाइप में आपको आना है, यहाँ पे ड्रॉप डाउन सेलेक्ट करना है एस एल। एस एल का फुल फॉर्म होता है stop loss. उसके बाद में जो भी stop loss आपको लगाना है वो प्राइस आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। मानो मुझे सेलेक्ट करना है 64 और जो trailing stop sorry trigger price होती है वो थोड़ा सा ऊपर आपको रखना है आपके प्राइस से थोड़ा सा ऊपर, और इसको रिव्यू करना है एंड then submit. जैसे हम सबमिट करेंगे तो आपका क्या होगा कि ये एक ऑर्डर आपका पेंडिंग में आएगा, ट्रिगर पेंडिंग। तो इसको मतलब क्या होता है, देखिए हमने 67 से बाय किया है, ज़्यादा लॉस ना हो। अगर मानो मार्केट नीचे भी आता है तो मैक्सिमम कितना लॉस होगा, थ्री रुपीज़ पर शेयर, बड़ा लॉस नहीं होगा। stop loss लगा के मैं आराम से बैठ सकता हूँ। तो इस तरह आप कर सकते हो। अगर फोर सेवेंटी एट चला गया या फोर एटी चला गया, मतलब जहाँ से मैंने बाइंग किया है वहाँ से ऊपर हो गया और आपको stop loss मॉडिफाई करना है तो आप यहीं से मॉडिफाई कर सकते हो। सिंपल आपको मॉडिफाई पे क्लिक करना है और आपका जो प्राइस है वो चेंज करना है, जो भी आपको करना है वो आप कर सकते हो। तो इस तरह होता है stop loss को मॉडिफाई करना या ट्रेल करना। अगर इसके अलावा और कुछ भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए या कुछ जानकारी और चाहिए तो आप, आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो। Profitmart काफ़ी बढ़िया ब्रोकिंग कंपनी है। Profitmart में अकाउंट ओपन करने के बाद आपको डेली फ्री कॉल मिलते हैं और उसका सक्सेस रेशो भी काफ़ी बढ़िया होता है, 80% का सक्सेस रेशो निकल के आता है। लाइव मार्केट में जो भी आपको सपोर्ट चाहिए, हेल्प चाहिए, टोटल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। Profitmart में अकाउंट ओपन करने के बाद आपको एक आरएम, एक ब्रोकर, इनका सपोर्ट दिया जाता है और डेली कॉल भी मिलता है, टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अलावा कुछ जानकारी चाहिए, नीचे मैंने डिटेल्स दिया है, आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो। Thank you so much.